Hello everyone, welcome back to our channel Gyanlab once again. So finally finally wait अपना खत्म होता है। MHTCET का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है। सर क्या होता है MHTCET, इसके बारे में आपको बहुत कुछ पता होगा, तो इसके बारे में हम लोग डिस्कशन नहीं करने वाले हैं। आज के वीडियो में हम लोग क्या डिस्कशन करने वाले हैं कि सर रजिस्ट्रेशन का क्या क्या डेट है, क्या क्या टर्म्स है, कुछ हमें बता दीजिए, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दीजिए। तो आज इस वीडियो में हम लोग बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं कि सर हम लोग एलिजिबल है कि नहीं है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, फिफ्टी फिफ्टी रूल है कि नहीं है, फिर उसके बाद में सर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर क्या है सर। तो स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर के लिए how to fill form, इसके लिए आपको एक वीडियो मिलेगी जो आपको कल मिलेगी, तो उसके लिए थोड़ा सा वेट करना, ठीक है। मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन आपको भरनी है और कैसे कैसे भरनी है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो उस वीडियो का वेट जरूर करना, उससे पहले आप लोग फॉर्म मत भरो, ज़्यादा घाई नहीं करना है, आपके पास पूरा एक महीना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं कि सर स्टार्ट तो करो कि रजिस्ट्रेशन के लिए क्या क्या डेट है, कैसे कैसे करना है अपने को। तो सबसे पहले आपके पास एक वेबसाइट आ जाएगी जिसका नाम है C E T cell dot maha C E T dot O R G. क्या नाम है? सी ई टी, यहाँ पर देखो क्या नाम है, सी ई टी सेल, यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर कर लो, हाँ, महा C E T dot O R G. ये आप लोग सर्च करोगे या फिर आप लोग डायरेक्ट यहाँ पर गूगल में जाके डालोगे M S T C E T, enter करोगे, पहली लिंक आएगी उस पर क्लिक करोगे तो आपको ये फेस इंटरफेस मिल जाएगा। इसकी डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। थोड़ा सा नीचे आओ, थोड़ा सा नीचे आओ तो यहाँ पर देखो आपको यहाँ पर दिया गया है अंडर ग्रेजुएट कोर्स में MHTCET 2023। यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो आपकी ये वेबसाइट ओपन हो जाती है। तो आज के बाद से आपका जो भी काम होगा सीईटी का वो सब कुछ आपका इसी वेबसाइट पे होने वाला है। अभी मैंने यहाँ पर क्या बोला था कि थोड़ा सा रुक जाओ, रजिस्ट्रेशन करने की घाई मत करना। क्यों मत करना? क्योंकि अभी कुछ बच्चों का मुझे मैसेज आया था और यहाँ पर देखो नोटिस भी आ गया, important for those who are facing issue while receiving OTP and email ID, it is essential that you enter the OTP via mobile phone for the first instant. अभी आपको लिख के दिया है कि कैसे आपको भरना है, ठीक है। पहले मोबाइल का ओटीपी डालो, फिर ईमेल का ओटीपी डालो। तो ध्यान से सुनो, बहुत बच्चों को ओटीपी आ नहीं रहा है, बहुत बच्चों को ओटीपी आ नहीं रहा है, तो अभी सिस्टम स्टेबल नहीं है, सारे बच्चे अभी टूट पड़े हैं, ठीक है। कुछ टाइम के बाद तो वेबसाइट भी चलेगी नहीं, तो एक दो दिन रुक जाओ, थम जाओ, उसके बाद में आराम से फॉर्म भर लेना। फॉर्म भरने की डेट बहुत है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। तो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गए सर, कब तक ये रजिस्ट्रेशन चलेंगे? तो उसके लिए चलो नोटिस पढ़ते हैं, हमारे पास नोटिस आ गया है। तो ये देखो ये नोटिस है हमारे पास, तो यहाँ पर सब कुछ लिख के दिया, सिलेबस क्या क्या है, क्या क्या ये करना है अपने को। चलो ये वाला नोटिस नहीं है, सॉरी, यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर अपने को नोटिस लिख के दिया रजिस्ट्रेशन, ठीक है। एक मिनट रुक जाओ, यहाँ से ये देखो यहाँ पर डेट लिख के दे दिया है वैसे तो कि आठ तारीख से चालू हो रहा है सात तारीख तक, आठ मार्च से चालू हो रहा है सात अप्रैल तक। सर उसके बाद, उसके बाद क्या सर, तो देखते हैं। तो यहाँ पर देखो ये अपने पास पीडीएफ आ गया, ये पीडीएफ मैं आपको telegram group पे शेयर कर दूंगा। तो देखो इसमें क्या क्या दिया गया है, तो इसमें नोटिस है, ठीक है, सीईटी की कब रिलीज हुई है, छह तारीख को यहाँ पर रिलीज हो गई है। तो देखो क्या बोला गया है यहाँ पर, ये आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब होगा सर? ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो रहा है आपका 8 मार्च से लेकर 7 अप्रैल के बीच में। और मान लो अगर किसी कारण की वजह से आप 7 मार्च तक फॉर्म नहीं भर पाए, ऐसे होना तो नहीं चाहिए, लेकिन अगर कर भी लिया तो भी आप लोग लेट फॉर्म भर सकते हो। लेट फॉर्म कैसे सर? आप लोग लेट फॉर्म में जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फीस है ओपन वालों के लिए 800 रुपया है और कास्ट वालों के लिए 600 रुपया है। तो अगर आप ओपन में हो तो आपको 800 रुपया एक ग्रुप का भरना पड़ेगा पीसीएम का, और अगर पीसीबी का भरोगे तो भी 800 रुपया भरना है। अगर आप लोग दोनों का भरोगे तो कितना हो जाएगा सब लोग बताओ? 1600 रुपया हो जाएगा, समझा? तो ऐसे आपको ये सब कुछ भरना है। और कास्ट वालों के लिए भी सेम 600 600 1200 रुपया हो जाएगा। फिर उसके बाद में अगर आप लोगों ने लेट फॉर्म भरा तो उसको आपको एक्स्ट्रा 500 रुपीज देना पड़ेगा, ठीक है। तो अब मतलब आपका ये फीस होगा, इसमें 500 रुपये एक्स्ट्रा अगर आप लोग ने आठ सात तारीख के बाद भरा तो फॉर्म। तो ये ध्यान से रख लेना भाई, एक महीना है, आराम से आप लोग भर लोगे। आपका जो बाकी का एग्जाम है उसको भी हो जाने दो, उसके बाद में आराम से उसको फिल करते रहना, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। आपको ये सब कुछ फीस भी सब पेड करके रखना है आराम से। ये सब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आपको करना है, तो आप लोग इसको आराम से कर लेना, ठीक है। आगे चलते हैं। बस इसके अंदर ये दिया गया है, डेट्स बता दी गई है कि 8 से 7 अप्रैल तक होने वाला है। उसके बाद में अगर लेट भरोगे तो 8 से 15 तक भर सकते हो, और 15 तारीख के बाद आप कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है। और ये सर 16 तारीख क्या दिया है? 16 तारीख है लास्ट डेट ऑफ पेमेंट, ठीक है। लास्ट डेट ऑफ पेमेंट मतलब जो 500 रुपये के साथ अगर आपने पे नहीं किया तो आपको लास्ट डेट 16 को करना है। 16 को सिर्फ पैसे भर सकते हो और कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। अभी आगे चलते हैं। सर 50-50 रूल है क्या? यहीं पे मैं आपको बता देता हूँ 50-50 रूल है कि नहीं है। तो answer is no, there is no 50-50 rule. तो आप लोगों के लिए 50-50 रूल नहीं है। 50-50 रूल क्या था सर? तो आपको इससे कुछ मतलब नहीं है, छोड़ दो, ठीक है। जिसको पता है ठीक है, जिसको नहीं पता है छोड़ दो। 50-50 रूल आपके लिए नहीं है, ठीक है। सर फिर क्राइटेरिया क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया? तो मैं बता देता हूँ, ध्यान से सुनना। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ओपन वालों के लिए आपको पीसीएम या फिर पीसीबी जो भी आप ग्रुप दे रहे हो उसमें आपको 45% से ज़्यादा होना चाहिए। 45% मतलब कितना? मान लो आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स है, तो फिजिक्स में आ गया आपके 40 मार्क्स, केमिस्ट्री में आ गए आपके 40 मार्क्स और मैथ्स में आ गए मान लो आपके 70-80 मार्क्स आ गए, ठीक है। तो इन जो टोटल है ना, वो टोटल टोटल कितने मार्क्स का होगा? टोटल 300 मार्क्स का होगा। 100 मार्क्स का फिजिक्स, 100 मार्क्स का केमिस्ट्री, 100 मार्क्स का मैथ्स। तो अभी 300 का 45% कितना होता है? 135, correct? I am correct, yes और नो? तो आपको 135 के ऊपर ही मार्क्स चाहिए, 135 के ऊपर चाहिए या फिर 135 ही चलेगा। इतने मार्क्स हो तो आप लोग एलिजिबल हो। ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। और जो कास्ट में आते हैं, जो क्या है कास्ट में आते हैं, उनके लिए क्या है सर? उनके लिए 40%, उनके लिए कितना है? 40% है। तो ये भी क्लियर हो गया एकदम कि 50-50 रूल है कि नहीं है? नहीं है। ओपन वालों के लिए कितना परसेंट चाहिए? 45% चाहिए क्राइटेरिया। कास्ट वालों के लिए कितना चाहिए? 40% चाहिए। फीस कितनी है? 800 रुपया ओपन के लिए है और 600 रुपया कास्ट वालों के लिए। डेट क्या है? 8 मार्च से 7 अप्रैल आपका डेट है। सात मार्च सात अप्रैल तक नहीं भर पाए तो 8 से 15 रुपये के बीच में ही भर सकते हो, लेकिन इसमें 500 रुपये आपको ऐड करके भरना पड़ेगा।
जो कि आपकी लेट फीस हो गई। तो आई होप सो ये पूरा क्लियर है। अभी आपको एक और वीडियो मिलने वाली है जिसमें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताने वाला हूँ कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, ठीक है, सब कुछ मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। तो ये आपकी वेबसाइट है, अगर कोई बच्चा स्टार्ट कर रहा है तो प्लीज़ मैं आप, आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि एक दो दिन रुक जाओ, थोड़ा वेबसाइट को स्टेबल हो जाने दो, उसके बाद में फॉर्म भरना। ऐसा नहीं है कि आप अगर आपने पहला फॉर्म भर दिया तो आपको पहला कॉलेज मिल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो प्लीज़ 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 थोड़ा सा रुक जाओ, वेबसाइट अभी भी अनस्टेबल है, मतलब है, ठीक है, सीईटी का हर साल का नाटक है। और अगर फिर भी कुछ भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा। और wait for step by step procedure to fill form, मैं आपको सब कुछ भर के दिखाऊंगा। मैं अपना खुद का फॉर्म भरूंगा तो आपको मैं सब कुछ दिखाऊंगा कि आपको कैसे कैसे नाम भरना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, कैसे करने हैं, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, तो आपको उसका टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। तो आई होप सो आपको पता चल गया होगा, फाइनली आपका जो स्ट्रेस था वो खत्म हो गया, ठीक है। रजिस्ट्रेशन कब होगा, कब होगा, कब होगा, ठीक है, इसका टेंशन बिना मतलब का आप ले रहे थे, लेकिन ठीक है रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है, आराम से एक दो दिन में अपन भर देंगे। मैं आपको वीडियो दे दूंगा, उसका वेट जरूर करना। मिलते हैं next time, bye everyone, take care, bye bye.